हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती 2022-23, जिसमें दोस्तों यहाँ पर सहायक शिक्षक के सिलेबस के बारे में। दोस्तों ये सिलेबस रहेगा आपका हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम हेतु, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आप लोग को पता ही होगा कि बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों पर यहाँ पर शिक्षक की भर्ती आने वाली है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर सहायक शिक्षक की छः हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर ये भर्ती की जानी है। तो दोस्तों ये सहायक शिक्षक की जो भर्ती की जानी है उसका सिलेबस आखिर किस प्रकार का होता है, ये सारी जानकारी हम आपको आज की इस वीडियो में देंगे। जिसकी तो दोस्तों इसके सिलेबस को चलिए सबसे पहले हम शॉर्ट में समझ लेते हैं, इसके बाद इसके डिटेल में जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सहायक शिक्षक के पद हेतु परीक्षा योजना, इसके सिलेबस के बारे में यहाँ पर देख सकते हैं, शॉर्ट में बताया गया है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से टोटल आपके तीस अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी से पच्चीस पच्चीस अंक के आपके क्वेश्चन आते हैं और यहाँ पर गणित से दोस्तों आपके तीस अंक के क्वेश्चन आते हैं। पर्यावरण अध्ययन से आपके बीस अंक के क्वेश्चन आते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पर कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान और यहाँ पर सामान्य ज्ञान से टोटल दस दस अंक के आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ग्रैंड टोटल मिलाकर बात करें तो दोस्तों यहाँ पर डेढ़ सौ अंक के आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपके बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र और यहाँ पर गणित से पूछे जाते हैं तीस तीस अंक के। उसके बाद आपके सामान्य हिंदी और अंग्रेजी से पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर इसके सिलेबस को देख लेते हैं, किस प्रकार से किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछते हैं उसे। तो दोस्तों इसके पाठ्यक्रम सिलेबस में दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पर बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, जिसमें दोस्तों टोटल चार इकाई में इसे डिवाइड किया गया है, जिसमें इकाई फर्स्ट में दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, देख सकते हैं टॉपिक, जिसमें विकास की अवस्थाएं, गर्भावस्था, शैशवावस्था, प्रारंभिक एवं उत्तर बाल्यावस्था, किशोरावस्था, और यहाँ पर शारीरिक संज्ञानात्मक, सामाजिक संवेगात्मक हो गया, और यहाँ पर निरंतरता, पोषण, प्रारंभिक एवं परि परवर्ती अनुभव, बाल विकास की सामाजिक संस्कृति और यहाँ पर बच्चे का अध्ययन। तो दोस्तों इन सभी टॉपिक्स से आपके इकाई वन से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक्स आप अच्छे से क्लियर कीजिएगा। इसमें बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का एक नोटबुक आप खरीद लीजिएगा, फिर उसमें आप अच्छे से इसकी तैयारी कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर विकास के पहलू, इस टॉपिक से भी दोस्तों आपके क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर कुछ सामान्य सिद्धांत, शरीर के अंगों के अनुपात का बदलाव, ऊंचाई, वजन वृद्धि, शरीर के बनावट बदलाव, नियंत्रण का विकास, यहाँ पर संवेगात्मक विकास, नैतिक विकास हो गया, इन सभी टॉपिक से आपके क्वेश्चंस इसमें बनते हैं। फिर दोस्तों इसके इकाई थर्ड की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर सीखना और संज्ञान का विकास, जिसमें दोस्तों सीखना क्या है, बच्चे कैसे सीखते हैं, साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर बच्चों की सोच, जीन पियाजे, यहाँ पर वैज्ञानिकों के नाम भी इसमें पूछ दिए जाते हैं इन टॉपिक्स में, तो ये भी आप अच्छे से क्लियर कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों इसमें आता है आपके फोर्थ इकाई, जिसमें दोस्तों आपके फोर्थ इकाई से आपके क्वेश्चन बनते हैं विशेष आवश्यकता वाले बच्चे के अभिप्राय। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों से भी दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये टॉपिक्स भी आप अच्छे से क्लियर कीजिएगा, जिसमें दोस्तों ज्ञान और शिक्षा क्रम, शिक्षा क्रम की ज़रूरत, शिक्षा क्रम की अवधारणा, पाठ्यक्रम की अवधारणा, शिक्षा क्रम निर्माण की समस्या, शिक्षा क्रम के चुनाव के आधार पर शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, शिक्षकों की भूमिका एवं उत्तरदायित्व, बाल अधिकार, इन सभी टॉपिक्स से यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो टोटल मिलाकर बात करें तो दोस्तों आपके 30 अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हिंदी से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं टोटल 25 अंक के। तो किस किस टॉपिक से पूछे जाते हैं देखिए, यहाँ पर वर्ण विचार से पूछे जाते हैं, शब्द विचार हो गया, शब्द रचना, पद एवं पद भेद, वाक्य और यहाँ पर रचना, जिसमें दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं वर्ण विचार में यहाँ पर दिया गया है स्वर, व्यंजन, वर्तनी, लिंग और यहाँ पर संधि हो गया, शब्द हो गया, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी, उपसर्ग, प्रत्यय, संज्ञा, संज्ञा के प्रकार और यहाँ पर भेद हो गया। तो इस प्रकार से मुहावरे, लोकोक्तियाँ, इन सभी टॉपिक्स से दोस्तों आपके हिंदी में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इसके थर्ड में आ जाता है अंग्रेजी भाषा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर अंग्रेजी से भी यहाँ पर टोटल 25 अंक के आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिनमें से दोस्तों आपके सबसे इम्पॉर्टेंट है यहाँ पर कंप्रहेंशन, जिसमें दोस्तों आपके कंप्रहेंशन, ग्रामर और वोकाबुलरी, जिसमें दोस्तों यहाँ पर मार्क भी प्रदर्शित कर दिया गया है। देख सकते हैं आप 7 मार्क और यहाँ पर 4 मार्क्स और यहाँ पर 4 मार्क्स। तो टोटल दोस्तों इसमें टोटल 15 अंक के क्वेश्चन तो आपके इसी में से बन जाते हैं आपके कंप्रहेंशन से। उसके बाद दोस्तों आपके 10 अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके पेडागोजी से। तो दोस्तों आप पेडागोजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट का भी अच्छे से आप तैयारी कीजिएगा। देख सकते हैं इसमें ये सारे टॉपिक्स दे दिए गए हैं। उसके बाद दोस्तों आपके गणित से बनते हैं, गणित की प्रकृति, गणित सीखना और सिखाना, आकलन, और यहाँ पर और दशमलव प्रणाली हो गया, संख्याएं हो गया, सम संख्या, विषम संख्या, लंबाई, क्षेत्रफल, आयतन, द्रव्यमान, समय का माप, और यहाँ पर हो गया आपके दशमलव, भिन्न, वर्गमूल निकालने की विधियाँ, वर्गमूल कैसे निकाला जाता है, सम, और यहाँ पर हो गया आपके औसत, औसत निकालने की विधियाँ, प्रतिशत हो गया आपके दशमलव व दशमलव के प्रतिशत में बदलने की विधि, साधारण ब्याज हो गया, लाभ हानि हो गया, क्रय विक्रय मूल्य, इन सभी टॉपिक से आपके अनुपात, समानुपात हो गया, चाल, दूरी, समय, क्षेत्रफल, आयतन, ठोस, मापे, इन सभी टॉपिक से दोस्तों आपके गणित में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इसके Old Question Paper में हमने बताया है कि इसमें कौन-कौन से किस प्रकार से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे हैं और उसके हमने आंसर भी आपको बताया है। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर इसे चेक कर सकते हैं। और दोस्तों अभी तक इस पर वीडियो नहीं आई होगी तो कुछ दिनों में दोस्तों इस पर भी वीडियो आ जाएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन जाए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन से बनता है आपके क्वेश्चन, जिसमें स्वयं के पर्यावरण को समझना और पर्यावरण के बारे में बच्चे को समझ हो गया, जिसमें सामाजिक, आर्थिक, प्राकृतिक हो गया, जिसमें अंतःक्रियाएं और प्रमुख सरोकार बच्चों को दृष्टिकोण से पर्यावरण की रोचकता हो गया, पर्यावरण के बारे में समझ, कैसे पता करें कि बच्चे पर्यावरण के बारे में क्या-क्या जानता है, बच्चे कैसे सीखते हैं, इन सभी टॉपिक्स को भी दोस्तों आपको क्लियर करना होगा। जिसमें दोस्तों यहाँ पर पर्यावरण के अध्ययन क्यों पढ़ाया हो गया, पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र हो गया, पर्यावरण अध्ययन का कक्षा कक्ष की गतिविधियाँ, जिसमें दोस्तों यहाँ पर गतिविधियों का आयोजन और संगठन, छोटे-छोटे प्रयोग, चर्चाएँ, क्षेत्र भ्रमण, सर्वे, प्रोजेक्ट, पुस्तकालय, सीखने के संसाधन के रूप में यहाँ पर मूल्यांकन, इन सभी टॉपिक से दोस्तों आपके क्वेश्चंस बनते हैं। फिर दोस्तों आपके आ जाता है यहाँ पर पारिस्थितिक तंत्र, ये सभी टॉपिक्स आप देखिएगा। फिर दोस्तों आपके बनता है यहाँ पर कंप्यूटर से। कंप्यूटर से दोस्तों आपके टोटल 10 अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसमें 10 टॉपिक्स रहते हैं। तो दोस्तों इसमें से आपके 10 अंक कहीं नहीं जाएंगे अगर आप अच्छे से इसकी तैयारी कर लेते हैं। तो जिसमें दोस्तों सिंपल सिंपल टॉपिक्स रहता है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर सब देख सकते हैं कंप्यूटर का उपयोग, कहाँ कहाँ पर कंप्यूटर का उपयोग होता है और इसमें CPU, input device, output device, इन सभी टॉपिक्स से दोस्तों आपके क्वेश्चन तो आते ही हैं, ये आप हमेशा याद रखिएगा। और यहाँ पर इसके प्रिंटर से संबंधित क्वेश्चन भी पूछे ही जाते हैं। इंकजेट प्रिंटर हो गया, लेजर प्रिंटर हो गया, अन्य प्रकार के प्रिंटर हो गया, ये सभी भी आप क्लियर रखिएगा। साथ ही साथ दोस्तों इसमें एम एस डॉस हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, और यहाँ पर एम एस एक्सेल, पावर पॉइंट और इंटरनेट के बारे में इसमें पूछा जाता है। इसमें वेबसाइट सर्फिंग के बारे में पूछा जाता है, एंटीवायरस के उपयोग, एंटीवायरस का कहाँ उपयोग होता है, इसके नुकसान क्या है, मल्टीमीडिया का उपयोग जिसमें दोस्तों ऑडियो प्लेयर और यहाँ पर हो गया सीडी डीवीडी से संबंधित जानकारी, गूगल हो गया, यूट्यूब हो गया, सर्च इंजन की वांछित जानकारी कैसे प्राप्त करें की जाए, इसकी सामान्य जानकारी। तो दोस्तों इस प्रकार से इन सभी टॉपिक्स से दोस्तों आपके टोटल 10 अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कंप्यूटर में। उसके बाद दोस्तों आपके लास्ट टॉपिक्स बनता है सामान्य ज्ञान। तो सामान्य ज्ञान से दोस्तों आपको भारतीय राजनीतिक व्यवस्था का संविधान, जिसमें दोस्तों संवैधानिक प्रावधान हो गया, मौलिक कर्तव्य हो गया आदि, और यहाँ पर सूचना का अधिकार हो गया, राष्ट्रीय व्यक्तित्व हो गया, लोकतंत्र, चुनाव, लोकसभा, राज्यसभा, इन सभी टॉपिक से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर यहाँ पर भारतीय इतिहास का राष्ट्रीय आंदोलन हो गया, भारतीय अर्थव्यवस्था हो गया, सामान्य विज्ञान हो गया, छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी हो गया, जैसे यहाँ पर छत्तीसगढ़ का इतिहास, भूगोल, राजनैतिक व्यवस्था हो गया, अर्थव्यवस्था हो गया। तो दोस्तों इस प्रकार से इन सभी टॉपिक्स से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये था दोस्तों पूरा सिलेबस आपके सहायक शिक्षक भर्ती के बारे में। तो दोस्तों आप इन सभी टॉपिक्स को अच्छे से क्लियर कीजिएगा। और दोस्तों इसके Old Question papers पर भी हम यहाँ पर वीडियो ला चुके हैं, जैसे दोस्तों आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं इन सभी टॉपिक्स से किस किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए थे उसे। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे आपके साथ इसी प्रकार से फिर से एक नई वीडियो लेकर। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।